जो भरा नहीं है भावों से, बहती जिसमें रसधार नहीं, हृदय नहीं वो पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। जी हाँ, इस बार की वेबवार्ता का विषय है आजादी। आप सबका स्वागत है। हमारे साथ हैं वेब दुनिया के संपादक jaideep karnik जी। जयदीप जी, 1947 से लेकर 2015 तक की बात करें तो आप इसे किस रूप में देखते हैं?
देखिए, एक लंबा सफर तय किया है। 68 साल हमने आजादी के पूरे किए हैं और 15 अगस्त 1947 को जब हमने आजाद हिंदुस्तान में सांस ली थी, तब एक लंबे समय से चली आ रही जंग को विराम मिला था और हमें ऐसा लगा था कि जिस मकसद के लिए इतने सारे शहीदों ने आहुतियां दी हैं वो पूरा हुआ। लेकिन सबसे बड़ी बात दरअसल क्रांति का हो जाना या आजादी का मिल जाना नहीं होता है, वो महत्वपूर्ण है, सबसे अहम है। सारी लड़ाई आजादी के लिए थी, लेकिन आजादी मिलने के बाद क्या, क्रांति के सफल हो जाने के बाद क्या, ये जो सवाल था हम पिछले 68 सालों से दरअसल उसी से जूझ रहे हैं। और ये जो एक वाक्य लंबे समय से कहा जा रहा है, मुझे लगता है कि वो अब नए हिंदुस्तान की जीवंत किंवदंती बन गया है, जिसमें हम कहते हैं कि 14 और 15 अगस्त 1947 की अर्धरात्रि को देश आजाद तो हो गया, लेकिन सुबह अभी तक नहीं हुई। वो सुबह कौन सी है जिसका इंतजार इतनी बेचैनी के साथ ये हिंदुस्तान लगभग इतने सालों से कर रहा है? मुझे लगता है कि इस पूरे सफर में हमने कामयाबी के कुछ अच्छे, महत्वपूर्ण और बेहतरीन पड़ाव भी छुए हैं, लेकिन उसी के साथ साथ कुछ ऐसी कमियां रह गई हैं जिन्हें दरकिनार करके हम आजादी का जश्न पूरी तरीके से नहीं मना सकते। हमने दरअसल तमाम कोशिशों के बावजूद भी दो ऐसे अलग अलग हिंदुस्तान खड़े किए हैं जहां पर एक बहुत संपन्न, भोग विलास में डूबा हुआ, तमाम सुख सुविधाओं को भोगता हुआ हिंदुस्तान है, तो दूसरी ओर गरीब, पिछड़ा, अभावों में भटकता हुआ हिंदुस्तान है। और इन दो हिंदुस्तानों के बीच की जो खाई है, दरअसल सारी समस्या वहां पर है। वो खाई दिन रात कम होने की बजाय बढ़ती जा रही है। वो कम हो रही है तो नारों में, जुमलों में, निबंधों में और सरकारी योजनाओं में।
क्या भारतवासियों ने आजादी के मूल्य को समझा है?
ये मुझे लगता है कि एक बड़ा सवाल है। और यहां पर मैं स्वर्गीय राजेंद्र माथुर जी यानी रज्जू बाबू, जो नई दुनिया के यशस्वी संपादक रहे और नवभारत टाइम्स के भी संपादक रहे और हिंदी पत्रकारिता का बड़ा हस्ताक्षर है, उन्होंने आजाद भारत को लेकर लिखे एक अपने संपादकीय में कहा था कि पूरे हिंदुस्तान को लगता है कि आजादी एक ऐसा कल्पवृक्ष है जिस पर लगातार फल लगते रहेंगे और हम जब चाहें जो चाहें फल तोड़कर अपनी कामना पूरी कर सकते हैं। अपनी इसी आदत के चलते हमने इन फलों को तोड़ तोड़कर उस पेड़ को दरअसल नंगा कर दिया है। और मुझे लगता है कि जब रज्जू बाबू ये कह रहे थे तो वो आजाद हिंदुस्तान की बहुत सच्ची तस्वीर बयान कर रहे थे। और ये शब्द बताते हैं कि हम आजादी के मूल्य को दरअसल सही अर्थों में नहीं समझ पाए हैं।
हम हर बार साधनों के अभाव का रोना रोते हैं। मुझे लगता है बड़ी दिक्कत वहां नहीं है, साधन तो पूरी पृथ्वी पर ही कम है। इस 6-7 अरब की आबादी जो पूरी पृथ्वी पर है उसके लिए साधन कम है। सवाल यह है कि जो 120 करोड़ की हिंदुस्तान की आबादी है, क्या उसमें जो संसाधन है उनका जो वितरण है वो समान है? नहीं है। हम देखते हैं कि जिसके पास है उसके पास बहुत ज्यादा है, जरूरत से कहीं ज्यादा है, और जिसके पास नहीं है वो जिंदगी भर उसके पाने के संघर्ष में केवल उसका जीवन नहीं, उसकी पीढ़ियां खप जाती हैं, लेकिन उसको वो हासिल नहीं हो पाता जिसके लिए वो संघर्ष कर रहा है। जो जमीन, जो प्लॉट, जो मकान, जो कार, जो बंगला, जो सपने वो आज से 20 साल पहले नहीं खरीद पा रहा था, वो आज भी उसकी पहुंच से दूर है। कल उनकी जो कीमत थी वो उसकी तनख्वाह के हिसाब से बहुत ज्यादा थी, आज उसकी तनख्वाह बढ़ गई लेकिन बाजार में चीजों की कीमत भी बढ़ गई। तो मुझे लगता है कि हमने जो ये संपत्ति का और साधनों का असमान वितरण किया है, इसकी वजह से हम आजादी का मूल्य न केवल खोते हैं बल्कि हम उसको समझने की कोशिश में भी गलत दिशा में चले जाते हैं।
क्या आजादी का मतलब क्या भ्रष्टाचार और घोटाले बनकर रह गया है?
ये एक बड़ा दंश है आजाद हिंदुस्तान पर। आप देखिए कि ऐसा नहीं है कि शुरुआती दिनों में घोटाले नहीं हुए। दो बड़े कारण थे। एक तो शुचिता का स्तर समाज में काफी ऊंचा रहा बहुत समय तक, अखबार बड़ी ताकत थे, मीडिया की स्थिति यह थी कि अखबारों में छपे पत्र संपादकीय के आधार पर कार्रवाई हो जाती थी, अफसरों का सस्पेंशन हो जाता था और काम हो जाते थे। दरअसल अब लोग मोटी चमड़ी के हो गए हैं, अखबार के पन्ने भरे पड़े हैं, टेलीविजन चैनलों पर लगातार घटना दिखाई जा रही है लेकिन कार्रवाई नहीं हो रही है। वो इसलिए नहीं हो रही है कि लोगों अब आदत हो चुकी है इस तरह के घोटालों और भ्रष्टाचार की। और जो सबसे खराब चीज है, जब हम किसी चीज को लेकर अभ्यस्त हो जाते हैं, स्वीकार करने लगते हैं, हमारे अंदर कोई बेचैनी, कोई खदबदाहट नहीं होती, तो मुझे लगता है कि फिर हम मर चुके होते हैं और एक मुर्दा समाज कभी भी बेहतर कल को नहीं रख सकता।
यदि भी देशभक्ति की बातें तो बहुत होती हैं, लेकिन वास्तविकता में दिखाई नहीं देती वो।
ये दरअसल ऐसा प्रश्न है जिसका जवाब भी हमने बहुत गलत तरीकों से दिया है। दिक्कत यह नहीं कि हमारे भीतर देशभक्ति की कमी है, दिक्कत यह है कि हमने देशभक्ति की नई परिभाषा गढ़ने में और देशभक्ति के नए प्रतीक गढ़ने में बहुत बड़ी चूक की है। आप देखिए कि जो नए जमाने का हिंदुस्तान है उसने आजादी के किन प्रतीकों को देखा है और देशभक्ति के किन प्रतीकों को छुआ है। सबसे पहले सर्वोच्च कोटि का आदर्श, सर्वोच्च कोटि की देशभक्ति, सर्वोच्च कोटि का राष्ट्रवाद हमने किसे माना था? आजादी की लड़ाई को, क्योंकि हमें जीवनियां पढ़ाई गई, बताया गया किस तरह के लोगों ने प्राण दिए, किस तरह भगत सिंह हुए, सुखदेव हुए, राजगुरु हुए, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक हुए, सुभाष चंद्र बोस हुए और महात्मा गांधी हुए। और इन सबके त्याग और बलिदान को हमने महानता की उन ऊंचाइयों पर पहुंचाया जिससे हमें महानता की एक परिभाषा मिली, राष्ट्रभक्ति की एक परिभाषा मिली। तो अब तो है जो है देश गुलाम नहीं रहा, तो देश की आजादी के लिए लड़ना तो सर्वोच्च कोटि की राष्ट्रभक्ति नहीं है। तो फिर देश ने आजादी के बाद क्या हुआ कि युद्ध देखे, हमने 62 में देखा, 65 में देखा, 71 में देखा, युद्ध देखे, अभी ताजा हाल में हमने करगिल देखा। तो हमें लगा कि अगर आजादी की लड़ाई हम नहीं लड़ रहे हैं तो उसके बाद जो सर्वोच्च कोटि की राष्ट्रभक्ति है वो सीमा पर जाकर देश की सरहद पर देश के लिए लड़ना और जान दे देना है। इसमें कोई गलत नहीं है, वो निसंदेह सर्वोच्च कोटि की राष्ट्रभक्ति है। लेकिन अगर आप सीमा पर जाकर, सरहद पर जाकर देश की रक्षा में अपनी जान न्यौछावर नहीं भी कर रहे हैं तो वो भी ऐसे बहुत सारे साधन हैं जिनके माध्यम से अपने आप राष्ट्र के लिए योगदान दे सकते हैं। उन साधनों को, उन प्रतीकों को गढ़ने में जो चूक हुई है, उस वजह से हमें लगता है कि हम राष्ट्रभक्ति का अर्थ सही मायने में समझ नहीं पाए हैं। जब हम विदेशों में जाते हैं और एक छोटा सा बालक हमसे कहता है कि अगर आप सड़क पर कचरा फेंक रहे हैं तो ये भी राष्ट्रद्रोह है, अगर आप ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं तो ये भी राष्ट्र के खिलाफ अन्याय है, तो मुझे लगता है तब हमें समझ में आता है कि राष्ट्रभक्ति की किस तरह की परिभाषाएं गढ़ने की हमें जरूरत है। आज हम स्वच्छ भारत अभियान चला रहे हैं, स्किल इंडिया चला रहे हैं, डिजिटल इंडिया चला रहे हैं। मुझे लगता है इस सबके मूल में क्या है? अगर आप सड़क पर गंदगी नहीं कर रहे हैं, कचरा नहीं फेंक रहे हैं, तो भी आप राष्ट्र के निर्माण में योगदान दे रहे हैं। आप ट्रैफिक के नियमों का पालन कर रहे हैं तो भी आप राष्ट्र के निर्माण में योगदान दे रहे हैं। अपना टैक्स सही समय पर जमा कर रहे हैं तो भी आप कुछ गलत देख रहे हैं और उसकी शिकायत कर रहे हैं तो भी आप सर्वोच्च कोटि के राष्ट्रभक्त हैं। और मुझे लगता है कि जो देश की नई पीढ़ी है, पढ़ी लिखी पीढ़ी है, जो एक एंटरप्रेन्योर पीढ़ी है या प्रोफेशनल पीढ़ी है, वो देश के विकास में योगदान देना चाहती है और उनके भीतर भी राष्ट्र कहीं ना कहीं मचलता है, हिलोरे लेता है। दरअसल उनको वो प्लेटफॉर्म, वो मंच, वो आवाज नहीं मिलती जिसके जरिए इस राष्ट्रभक्ति को वो परवान चढ़ा सकें। और जब तक हम राष्ट्रभक्ति के नए प्रतीक और नई पैमाने नहीं तय करेंगे तब तक मुझे लगता है कि हम इन लोगों के भीतर हिलोरे रह रही राष्ट्रभक्ति को सही आवाज, सही अभिव्यक्ति नहीं दे पाएंगे।
ऐसा नहीं लगता कि स्वतंत्रता मिलने के बाद लोग स्वच्छंद भी हो गए हैं?
हाँ, स्वतंत्रता और स्वच्छंदता, इन दो शब्दों पर लगातार बहस होती रही है और मुझे लगता है कि हम स्वच्छंद ज्यादा हुए हैं और स्वतंत्र कम हुए हैं। और हमने आजादी का मतलब यही है कि आजादी अगर मिली है तो आप चौराहे पर खटिया डालकर अपनी बकरी और गायें बांधकर नहीं सो सकते, और ये समझना पड़ेगा। और ऐसा हिंदुस्तान में हम होते हुए देख सकते हैं। तो लोगों को आजादी का मतलब ये लगा कि अब हमें किसी भी प्रकार की और कोई भी रोक टोक नहीं है, लेकिन राष्ट्र के रूप में जब तक हम अनुशासित नहीं होंगे, राष्ट्रहित को सबसे ऊपर नहीं रखेंगे, राष्ट्र धर्म को सर्वोपरि नहीं मानेंगे, तब तक मुझे नहीं लगता कि हम वैसा राष्ट्र बना पाएंगे जिसको लेकर हम हर 15 अगस्त को और 26 जनवरी को बहुत उतावले हो जाते हैं, बहुत सारी बातें करते हैं, राष्ट्र के तराने गाते हैं, लेकिन हम साल भर जब तक उस राष्ट्रभक्ति को अपने भीतर नहीं पाल कर रखेंगे तब तक हम बेहतर राष्ट्र का निर्माण नहीं कर पाएंगे।
अंत में देशभक्ति को किस तरह परिभाषित करेंगे आप?
मुझे लगता है कि हम जहां पर हैं, जिस स्थान पर हैं और जो भी काम कर रहे हैं, उसमें जब भी हम कोई काम करें तो हम अगर ये सोच सकें, जैसे गांधी जी कहते थे कि क्या आपके कार्य से जो अंतिम पंक्ति का व्यक्ति है क्या उसे कुछ फायदा होगा कि नहीं होगा और उसे कहीं नुकसान तो नहीं पहुंचेगा, वैसे ही मुझे लगता है कि अपने हर काम को लेकर हमें यह सोचना चाहिए कि हम जो काम कर रहे हैं उससे राष्ट्र का कहीं नुकसान तो नहीं होगा, राष्ट्र का हित हो सकता है, और क्या हम अपनी तरफ से पहल करके राष्ट्र के भक्ति में, राष्ट्र के निर्माण में कोई योगदान दे सकते हैं। ये बातें बहुत होती रही हैं और यहाँ इन बातों को करते वक्त भी मुझे लगता है कहीं ना कहीं शब्द मायने खो देते हैं, क्यों कि ये बातें हुई हैं लेकिन उनको अमली जामा नहीं पहनाया जा सका है। लोगों को ये लगता है कि सारे नेता चोर हैं, सारे अधिकारी भ्रष्ट हैं, तो मैं क्यों ना फिर इस भ्रष्टाचार का हिस्सा बन जाऊं, अगर सभी लोग कर रहे हैं तो मेरे अकेले के सुधरने से क्या होगा।
हम अगर राष्ट्रभक्ति के लिए योगदान दे भी देंगे तो उसे देखने वाला कौन है? मुझे लगता है कि हमें उस कहानी को याद रखना चाहिए जिसमें एक पानी का बड़ा सा टाका रखा गया था और कहा गया था कि सभी को एक एक लोटा दूध अपने घर से लाकर इसमें डालना है ताकि सुबह ये पूरा टाका जो है वो दूध से भर जाए। हर व्यक्ति ने सोचा कि दूसरा व्यक्ति तो अपने घर से दूध लाएगा ही, पानी में एक लोटा डाल दूंगा तो पता नहीं चलेगा, रंग तो सफेद ही रहना है। तो सुबह जब पानी का टाका खोला गया तो उसमें सारा का सारा पानी था, क्योंकि हर व्यक्ति ने, कुछ चंद लोग भी अगर उसमें दूध का लोटा मिलाए होते तो लगता है शायद कि ये जो हिंदुस्तान है उसकी जो गरिमा है, शुचिता है, वो बनी हुई। ये कहानी हमें ये प्रेरणा देती है कि हम कम से कम अपनी तरफ से अपना दूध का लोटा राष्ट्र के निर्माण में डालते रहें, ताकि हमारे राष्ट्र की गरिमा पर, हमारे राष्ट्र की अखंडता पर किसी भी प्रकार की आंच नहीं आए। मैं तो केवल यही कहना चाहूंगा कि राष्ट्र इस वक्त बहुत अहम मोड़ पर खड़ा है, एक निर्णायक करवट हम ले रहे हैं। हमने तमाम कमियों, तमाम दिक्कतों, तमाम मजबूरियों के बावजूद उन्नति और तरक्की के जिन शिखरों को छुआ है वो भी बेमिसाल हैं, लाजवाब हैं। उनका जश्न पूरी तरीके से हम मना पाएं उसके लिए जरूरी है कि जिस तरह का उजियाला महलों में और बंगलों में हो रहा है उसी तरह का उजियाला झोपड़ियों में भी हो। जब तक उस झोपड़ी में दिया रोशन नहीं होगा, वहां से उठने वाली आंच हमारे तमाम जश्नों को भस्म कर देगी। और इसलिए जरूरी है कि हम दो भारतों के बीच में बनी हुई इस खाई को, जैसा कि मैंने शुरू में कहा था, पाटें और तब हम इस राष्ट्र को एक बेहतर राष्ट्र बना पाएंगे। मैं इन पंक्तियों के साथ अपने सभी वेब दुनिया के दर्शकों को स्वतंत्रता दिवस की बधाई देना चाहता हूं कि बदतमीजी कर रहे हैं आज फिर भंवरे चमन में, बदतमीजी कर रहे हैं आज फिर भंवरे चमन में। साथियों, आंधी उठाने का जमाना आ गया है और कुंतलों की छाह में बैठे न निंदियाते रहो तुम कि फिर शहीदों को जगाने का जमाना आ गया है। आप सबको आजादी की सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो।
धन्यवाद जयदीप जी। हम चर्चा कर रहे थे आजादी की। अगली बार फिर किसी नए विषय पर चर्चा करेंगे। नमस्कार।